Hello guys and welcome once again to my channel PetsInfomania. So guys आज हम बात करने वाले हैं टॉप फाइव muscular dog breeds. सारी डिटेल इस वीडियो में बताने वाला हूं। आज आपको मैं बताऊंगा पांच ऐसे डॉग्स जो कि काफ़ी मस्क्यूलर होते हैं। सो वीडियो के एंड तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस जो नंबर फाइव पे डॉग ब्रीड है दैट इज पाकिस्तानी बुली, जिसको इंडियन मास्टिफ भी कहा जाता है। They are one of the muscular dog breeds. काफ़ी मस्क्यूलर होते हैं ये। अगर इनको प्रॉपर ट्रेनिंग दी जाए, अच्छी डाइट दी जाए तो they can be muscular as American bully. American bully की तरह ये मस्क्यूलर भी हो सकते हैं, लेकिन मोस्टली इनको पंजाब में रखा जाता है तो वहाँ पे इनको इतनी अच्छी एक्सरसाइज नहीं करवाई जाती। इनको सिंपल डाइट पे रखा जाता है, इनको फाइटिंग के लिए यूज़ किया जाता है और इनको जो है वो खुला छोड़ा जाता है। और जो मोस्ट इनकी जो इंटेंस वर्कआउट होता है दैट इज़ रनिंग। तो रनिंग से इनके मसल्स इतने गेन नहीं होते, ये लीन हो जाते हैं। लेकिन हम इनको प्रॉपर ट्रेन करें तो they can easily gain muscles. So guys जो नंबर फोर पे डॉग ब्रीड है that is Rottweiler. Rottweiler is one of the best guard dogs in the world and they are very muscular. अगर आप इनको गार्डिंग प्रोस्पेक्टिव से देखो तो हमेशा रॉटवाइलर और डॉबरमैन का कंपटीशन रहा है, लेकिन रॉटवाइलर हमेशा डॉबरमैन से अपने मसल्स की वजह से आगे निकलता है क्योंकि ये काफ़ी मस्क्यूलर होते हैं। इनकी बाइट फोर्स भी काफ़ी ज़्यादा हैवी होती है इनके मसल्स की वजह से। सो रॉटवाइलर जो है वो पुलिस में भी यूज़ किया गया था। एक टाइम था जब रॉटवाइलर की ब्रीड बिल्कुल ख़त्म होने को आ गई थी एंड उसके बाद जब इनको पुलिस में, मिलिट्री में डाला गया तो इन्होंने अपनी ब्रीड को प्रूव किया और इन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया उसके अंदर। सो वहाँ से रॉटवाइलर की ब्रीड आगे चली। अगर वहाँ पे ये खुद को प्रूव नहीं करते तो हमें रॉटवाइलर देखने को नहीं मिलता। तो Rottweiler is a muscular dog breed, काफ़ी अच्छे मसल का डॉग है ये and they have natural muscles. इनको ट्रेनिंग के अलावा भी इनके ऊपर मसल्स होते हैं। सो गाइस जो नंबर थर्ड पे डॉग ब्रीड है that is American pitbull. American pitbull का हम सबको पता है कि अगर हम वेस्टर्न में देखें तो अमेरिकन पिटबुल को इतना ज़बरदस्त तरीके से ट्रेन किया जाता है कि उनके मसल्स अलग ही नज़र आते हैं उनकी स्किन के ऊपर से। बट हम एशियन कंट्रीज़ में देखें तो हमारे पास इतनी फैसिलिटीज़ नहीं है कि हम उनको इतना अच्छा ट्रेन कर सकें, इतनी अच्छी डाइट दे सकें। वो लोग अपने डॉग्स को भी वे प्रोटीन की डाइट उनके पास आ गई हुई है, वो प्रॉपर सप्लीमेंट्स देते हैं अपने डॉग को। और अगर आप वेस्टर्न के अमेरिकन पिटबुल देखो और हमारे देखो तो आपको आसमान ज़मीन का फ़र्क नज़र आएगा। So this is the reason कि अगर नेचुरली इनको ट्रेन किया जाए तो American pitbull can gain a lot of muscle and वो ऑलरेडी ही मस्क्यूलर होते हैं since the time of their birth. So guys जो नंबर सेकंड पे डॉग ब्रीड है that is French mastiff. French mastiff is a very perfect muscular dog breed. इसको गार्डिंग के लिए यूज़ किया जाता था फार्म्स के अंदर, इसको हंटिंग के लिए भी यूज़ किया जाता था। ये डॉग ब्रीड काफ़ी अच्छे मसल साइज़ की डॉग ब्रीड है और मसल साइज़ के साथ साथ ये काफ़ी ह्यूज भी होते हैं ये, और अच्छा खासा भाग भी सकते हैं, अच्छी खासी वर्कआउट भी कर सकते हैं and they can gain a lot of muscles like American pitbull and American bully. ये मास्टिफ फैमिली से बिलोंग करते हैं और बुल मास्टिफ से जितने भी डॉग्स बिलोंग करते हैं they are very muscular, so as French mastiff. This is the reason French mastiff is on number two.
सो गाइस, जो नंबर वन पे डॉग ब्रीड है दैट इज़ अमेरिकन बुली। हमने जितनी भी वीडियोस देखी हैं सोशल मीडिया पे, यूट्यूब पे, हमने जहाँ पे भी देखा अमेरिकन बुली का मसल लेवल अलग ही होता है as compare to other dog breeds. इनको जब ट्रेन किया जाता है, इनको सप्लीमेंट्स दिए जाते हैं, तो इनके मसल्स काफ़ी क्वालिटी मसल ये गेन करते हैं। एक तो इनका जो स्ट्रक्चर होता है वो ऐसा होता है कि they look very attractive when they are on muscles. जब ये प्रॉपर मसल्स पे आते हैं आफ्टर ट्रेनिंग बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है, क्योंकि इनका स्ट्रक्चर ही ऐसा होता है कि ये काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव होते हैं। इनकी स्मॉल हाइट होती है, बल्कि साइज़ होता है, बड़ा हेड होता है, ब्रॉड हेड होता है, ब्रॉड नेक होती है इनकी। तो मसल्स के साथ this breed looks very attractive. This is the reason इस डॉग ब्रीड को मैंने नंबर वन पे रखा है in the top five muscular dog breeds. So guys, ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो भाई लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को दबा दो ताकि हर आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा if there is anything missing. Love you all.